Hello friends, welcome to our channel. आंवले का सेवन हमारी सेहत के लिए बहुत लाभदायक है। इसमें विटामिन सी और आयरन काफ़ी मात्रा में पाया जाता है। आज हम आंवले का mouth freshener बना रहे हैं। mouth freshener बनाने के लिए मैंने आंवलों को अच्छे से वॉश करके सूखे टॉवल से पोंछ लिया है। अब हम इन्हें कद्दूकस कर लेंगे। इसी प्रकार सारे आंवले कद्दूकस कर लेंगे। अब इसमें हम आधा नींबू का रस निचोड़ देंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। एक पाव आंवले में स्वादानुसार नमक, आधा कप पिसी हुई चीनी, आधा चम्मच जीरा और अजवाइन पाउडर, आधा चम्मच भुनी हुई सौंफ, ये सारी चीज़ें डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम जब भी कुछ आंवले की रेसिपी बनाएँ तो हमें स्टील के बर्तन में ही बनानी चाहिए। कभी भी सिल्वर के बर्तन का इस्तेमाल या लोहे के बर्तन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अब इसे दो दिन तक धूप में सुखाएँ। नींबू का रस डालने से हमारा mouth freshener वाइट बनेगा। दो दिन सूखने के बाद हमारा mouth freshener तैयार हो चुका है। लंबे समय तक रखने के लिए इसे एयरटाइट कंटेनर में स्टोर करें। अगर आपको मेरी ये वीडियो थोड़ी भी पसंद आई तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thanks for watching.